नमस्कार दोस्तों, आप सभी को मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। और आज मैं करेले की कलौजी बनाऊंगी। तो मैं चूल्हे की साफ़ सफाई कर ली हूँ। अब मैं चूल्हे को जला लेती हूँ। तो चूल्हा हमारा अब जलने लगा है और मैं इसमें लकड़ियाँ लगा देती हूँ। लकड़ियों को रख दूँगी तो ये अच्छे से जलने लगेगा। और इधर मैं कढ़ाई में भी पोती लगा ली हूँ राखड़ का, जिससे कढ़ाई हमारा काला ना हो। तो चूल्हा हमारा अब जल जाएगा। इधर मैं करेले ली हूँ। तो करेला देखिए कितना अच्छा है, बिल्कुल ग्रीन ग्रीन दिख रहा है, एकदम हरा हरा। तो मैं इसे छीलूँगी नहीं, इसे ऐसे ही उबालूँगी। तो मैं चूल्हे पे अब कढ़ाई को रख देती हूँ। कढ़ाई हमारा गर्म हो गया है। कढ़ाई में मैं पहले धनिया को भूनूंगी। तो देखिए मैं कलौजी बनाऊंगी तो पहले मैं धनिया को भून लेती हूँ। तो हमें धनिया को धीमे आंच पे भूनना है और हम जीरा को भी भूनेंगे एक के साथ, लेकिन पहले थोड़ा धनिया भून जाएगा, उसके बाद जीरा डालूंगी, क्योंकि जीरा छोटा छोटा रहता है ना तो जल्दी भून जाता है और फिर जलने लगता है, इसलिए पहले मैं धनिया को भूनूंगी। तो धनिया हमारा लगभग आधा भून गया है, तो फिर मैं जीरा को डाल रही हूँ और फिर हम इसे धीमे आंच पे ही भुनेंगे। तो देखिए कलर चेंज हो गया है और धनिया हमारा लगभग और जीरा भून गया है। अब मैं इसे चूल्हे से नीचे उतार लेती हूँ और एक थाली में रख लूँगी। अगर कढ़ाई में छोड़ दूँगी तो ये जलने लगेगा। और फिर मैं कढ़ाई को चूल्हे पे चढ़ा देती हूँ, क्योंकि हम करेले को पहले उबालेंगे। तो उबालने के लिए मैं कढ़ाई में पानी डाल देती हूँ। तो कढ़ाई हमारा पहले से ही गर्म था तो पानी भी गर्म हो गया है। तो मैं इसमें अब नमक डाल दूँगी। नमक डाल के उबालने से करेले का कड़वापन कम हो जाता है। और मैं कलौजी उबाल के बनाऊंगी। बिना उबाले भी बनाते हैं, लेकिन उबाल देने से बहुत ही अच्छा लगता है, एकदम नरम हो जाता है। तो मैं करेले में चीरा नहीं लगाई हूँ, इसे ऐसे ही उबालूँगी। तो फिर मैं इसे कढ़ाई में डाल देती हूँ। और फिर मैं इसे ढक्कन लगा के करीब दस मिनट, दस से पंद्रह मिनट तक उबालूँगी। तो मैं कढ़ाई का ढक्कन लगा दी। इधर धनिया हमारा ठंडा हो गया है। धनिया भून के कलौंजी बनाने से बहुत ही अच्छा लगता है। तो मैं धनिया को अब भून ले पीस लेती हूँ। और फिर मैं बीच में करेले को भी चेक कर लेती हूँ कि कितना उबला है। तो मैं इसे थोड़ा सा और उबालूँगी।
इधर धनिया भी हमारा पिसा गया है। तो अब मैं इसे एक थाली में सबको रख लूँगी। तो देखिए धनिया को मैं पूरा थाली में उठा ली हूँ और इसमें एक मिर्ची का अचार मैं डाल देती हूँ। अगर आपके पास नहीं होगा तो आप नहीं भी डाल सकते हैं। एक एक चम्मच मिर्ची पाउडर, ये तीखी वाली मिर्ची है, और नमक नमक आप अपने स्वाद के अनुसार ले सकते हैं। और फिर ये इधर तेल है, ये तेल जब हम अचार बनाते हैं तो तेल बच जाता है, वही तेल को मैं यूज़ कर रही हूँ। अगर आपके पास होगा तो इस तेल का भी यूज़ कर सकते हैं, या फिर जिससे हम सब्ज़ी छौंकते हैं वो वाले तेल को भी यूज़ कर सकते हैं। तो ये मेरा बचा हुआ तेल है तो मैं ऐसे ही कलौंजी बना के इसमें यूज़ कर लेती हूँ। तो मैं तेल डाल के और इसे मिला लूँगी। आप चाहे तो लहसुन भी कूट के डाल सकते हैं, मैं लहसुन नहीं डाली हूँ। और इधर एक चम्मच आमचूर पाउडर, आपको जितना खट्टा चाहिए उसके हिसाब से आमचूर पाउडर ले सकते हैं। तो मैं थोड़ा सा और तेल ले रही हूँ। और दोस्तों आम के सीज़न में आप जब कच्चा आम आता है उस समय आप आम को छील के कूट के भी डाल सकते हैं। आमचूर के बजाय बहुत अच्छा लगता है। इधर करेला अब हमारा उबल गया है, देखिए। हमको एकदम ज़्यादा से नहीं उबालना है क्योंकि हमें अभी इसे तेल में भी पकाना है। तो मैं इसे चूल्हे से नीचे उतार लेती हूँ और एक थाली में सबको रख लेती हूँ। और जब ये ठंडा हो जाएगा तब हम इसमें मसाला भरेंगे। और फिर मैं कढ़ाई को चूल्हे पे चढ़ा देती हूँ। कढ़ाई जब तक हमारा गर्म होगा। इधर करेला हमारा देखिए थोड़ा ठंडा हो गया है तो मैं इसमें अब चीरा लगा लेती हूँ। तो इस तरह से हमें चीरा लगा लेना है और इसका जो बीज है इसे हम बाहर नहीं निकालेंगे। और इसी तरह से मैं सभी करेले में चीरा लगा लेती हूँ। इधर कढ़ाई हमारा गर्म हो गया है तो मैं इसमें जो अचार वाला तेल है इसे डाल देती हूँ। दोस्तों हमारे गांव में इसी तरह से कलौंजी बनाया जाता है और यह बहुत ही अच्छा लगता है। इधर हमारा करेला भरने के लिए तैयार हो गया है और जो मैं मसाला बनाई थी वो भी तैयार हो गया है। तो अब मैं करेले में मसाले को भर देती हूँ। आप इसे दाल चावल के साथ, रोटी के साथ, पराठा के साथ खा सकते हैं, बहुत ही अच्छा लगता है। इसी तरह से मैं सभी करेले में मसाला को भर दूँगी।
इधर तेल हमारा गर्म हो गया है तो अब मैं करेले को तेल में डाल लूँगी। तो हमें थोड़ा मुंह को दबाते हुए करेले को तेल में डालना है ताकि मसाला बाहर ना निकले। तो मैं सारे करेले का मुंह दबा दबा के और तेल में डाल देती हूँ और इसे मैं ढक्कन लगा के धीमे आंच पे पकाऊंगी। पक तो गया ही है, थोड़ा सा और पका लेना है। तो इसे फिर मैं अलट पलट देती हूँ। इस, इसी तरह से बीच बीच में हमें अलट पलट लेना है और मैं ढक्कन लगा देती हूँ। फिर कुछ देर हो गया है तो फिर मैं इसे अलट पलट देती हूँ। तो देखिए ये लाल होने लगा है, थोड़ा सा और उसके बाद ये रेडी हो जाएगा। फिर हम कुछ देर के बाद देख लेते हैं कि हमारे करेला का क्या हाल चाल है। तो देखिए करेला हमारा बिल्कुल रेडी हो गया है, सब तरफ से लाल हो गया है और बहुत ही सुंदर दिख रहा है। अगर आम या आमचूर अगर आप करेले में डाल देंगे ना तो जो करेला नहीं खाने वाले भी सब खाने लगेंगे और बहुत ही अच्छा लगता है। तो मैं इसे एक प्लेट में निकाल लेती हूँ। हमारा करेले का कलौंजी बनके तैयार हो गया है।
देखिए हमारा करेले का कलोजी बिल्कुल देसी तरीके से जैसे हमारे गांव में बनता है उसी तरह से बनके तैयार हो गया है।
आ जाइए आप लोग भी खाने के लिए। तो चलिए अब हम खाने चलते हैं।
और आप इसे रोटी के साथ, पराठा के साथ, दाल चावल के साथ खा सकते हैं और सफ़र के दौरान भी लेके जा सकते हैं क्योंकि ये जल्दी ख़राब नहीं होता है। अगर आप इसमें लहसुन डाल देंगे तो सफ़र के दौरान मत ले जाइएगा। अगर बिना लहसुन का बनाएंगे तो इसे लेके जा सकते हैं क्योंकि लहसुन वाला जल्दी ख़राब हो जाता है। तो मैं इसमें लहसुन नहीं डाली हूँ, आप चाहे तो लहसुन डाल सकते हैं। तो कैसी बनी है हमारी करेले की कलोजी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा और जो हमारी रेसिपी है अपने फैमिली दोस्तों के बीच शेयर कीजिएगा। और दोस्तों घंटी को दबा दीजिएगा जिससे जो भी वीडियो मैं डालूँ आपके मोबाइल पे तुरंत आ जाएगा। तो फिर मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।